देश में कोरोना का संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। देश के बड़े नेताओं से लेकर कई कलाकार संक्रमण की चपेट में आ चुके हैं। इस बीच खबर आ रही है कि लता मंगेशकर भी कोरोना की चपेट में आ गई हैं। मिली जानकारी के अनुसार कोरोना संक्रमित होने के बाद लता मंगेशकर को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उन्हें आईसीयू में रखा गया है। हालांकि उन्हें हल्के लक्षण हैं। लता मंगेशकर के कोरोना संक्रमित होने की पुष्टि उनकी भतीजी रचना ने की है। बता दें कि महाराष्ट्र में कोरोना की हालत सबसे बदतर है और यहां पर हर दिन काफी ज्यादा केसेस देखने को मिल रहे हैं। कोरोना से सबसे ज्यादा खतरा बुजुर्गों को है। इसके मद्देनजर बीएमसी ने उस बिल्डिंग को भी सील करने का निर्णय लिया है जिसमें दिग्गज सिंगर लता मंगेशकर रहती हैं। दरअसल इस बिल्डिंग में उम्रदराज लोगों की संख्या ज्यादा है, जिसके बाद बीएमसी द्वारा इसे सील करने का निर्णय लिया गया है। लता मंगेशकर के परिवार ने फैंस के लिए एक स्टेटमेंट जारी कर इस बात की जानकारी शेयर की है। स्टेटमेंट में लिखा गया, हम लोगों को शाम से ही इस बारे में कॉल आ रही है कि प्रभुकुंज बिल्डिंग सील कर दी गई है। बिल्डिंग की सोसाइटी और बीएमसी ने मिलकर इस बात का निर्णय लिया है कि बुजुर्ग लोगों की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बिल्डिंग को सील किया जा रहा है। कोरोना वायरस को लेकर बहुत ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Aaj Ki Khabar.